हेलो फ्रेंड्स, मैं मिस्टर मौसम सिंह सीटीटी वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं एक ऐसा ही tag बताने वाला हूं जिससे कि आप अपने पैराग्राफ में कोई भी line break कर सकते हैं और उसे दोबारा से स्टार्टिंग पॉइंट से लिख सकते हैं। चलिए सबसे पहले मैं आपको नोटपैड पे बता देता हूं कि कौन सा tag है। तो ये tag है दोस्तों B R. B R tag use करके दोस्तों आप आसानी से line को break कर सकते हैं। अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ, don't save. उसके बाद मैंने उसके बाद मैं ड्रीम वीवर ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे ये मेरा ड्रीम वीवर ओपन हो रहा है। यहाँ पे आप क्रिएट न्यू में H T M L page select कर लीजिए, क्योंकि हम लोग अभी html सीख रहे हैं। तो ऑल सेलेक्ट और मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। html, उसके बाद हेड और उसके बाद टाइटल। टाइटल में डाल देते हैं line break और टाइटल क्लोज कर देते हैं। उसके बाद हेड tag भी क्लोज कर देते हैं और उसके बाद बॉडी tag स्टार्ट करते हैं। ये मैंने बॉडी tag स्टार्ट कर दिया। चलिए बॉडी tag में हम एक पैराग्राफ यूज करते हैं और उस पैराग्राफ के अंदर हम br tag use करेंगे। चलिए सबसे पहले मैं छोटा सा कोई एक line लिख लेता हूँ। हाँ, H T M L full name of hyper text markup language. ये दोस्तों मैंने एक line लिख लिया और इसके बाद मैं br tag use कर लेता हूँ। ये मैंने br tag use कर लिया। यहाँ पे ये जो मैंने आगे एक line लिखा है मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं इसे दो बार और पेस्ट कर सकूँ। ये मैंने एक कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे मैं दो बार इसे पेस्ट कर देता हूँ। ये एक बार और दो बार। ये मैंने दो बार उसी line को मैंने दो बार लिख दिया है। और उसके बाद मैं फिर एक बार br tag use कर लेता हूँ और उसके बाद फिर मैं उसी line को एक बार लिख देता हूँ और उसके बाद पैराग्राफ tag क्लोज कर दिया और उसके बाद मैंने बॉडी tag क्लोज कर लिया और उसके बाद मैंने html tag भी क्लोज कर दिया। चलिए मैं इसे सेव करा के रन करा के दिखा देता हूँ आपको। सेव एज पे गए, डेस्कटॉप पे गए और उसके बाद html folder में अब मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ line dot H T M L. अब मैं इसे सेव कर देता हूँ। अब मैं इसे मिनिमाइज कर देता हूँ और डेस्कटॉप पे जो html का फोल्डर इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों line dot H T M L की फाइल है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ।
सबसे पहले देखते हैं H T M L full name of hyper text markup language. दोस्तों मैं यहाँ पे we are tag use किया था इसलिए line break हो गया है। अगर आपको कहीं पे भी line को break करना है, स्टार्टिंग पॉइंट से लिखने की आवश्यकता है, तो आप B R tag use कर सकते हैं। मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। Thank you दोस्तों my watching video and please subscribe my channel. Thank you.